तो hey guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज मैं आपको Drawing Tools के बारे में बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से Drawing Tools आपके पास होने चाहिए। अगर आपको, अगर आप अभी भी कंफ्यूज हो, अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है कि कौन-कौन से Drawing Tools आपके पास होना चाहिए, तो ये video को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पे मैं जो ड्राइंग टूल ऐड करने वाला हूँ, जो भी मैं इंक्लूड करूँगा, वो बेसिक एंड कंपलसरी होगा। इसके इसके अलावे अगर आप कोई ड्राइंग टूल यूज़ कर रहे हो या फिर यूज़ करना चाहते हो तो वो आपके ऊपर है। तो यहाँ पे गाइज़ मैं artist को कैटेगराइज करूँगा, डिवाइड करूँगा तीन कैटेगरी में। उसमें पहला होगा बिगिनर, जिन्होंने अभी जस्ट स्टार्ट किया है, एक्यूरेसी पे काम कर रहे हैं, शेडिंग पे काम कर रहे हैं, जिन्होंने अभी सीखना स्टार्ट किया है, शेडिंग वगैरह सारी चीज़ों पे अभी सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो उनको मैं बिगिनर पे रखूँगा। और ये बताऊँगा कि उनके पास कौन-कौन से टूल्स कंपलसरी हैं, कौन-कौन से टूल्स उनको ज़रूरत पड़ेगी उनको। तो सेकंड नंबर पे आएंगे इंटरमीडिएट। अब इंटरमीडिएट में वो आएंगे जिन्होंने एक्यूरेसी पे अच्छा खासा काम कर लिया है, शेडिंग पे अच्छा खासा काम कर लिया और अब वो रियलिस्टिक ड्राइंग बनाना स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनके पास कौन-कौन से टूल्स होने चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगा। और थर्ड नंबर पे मैं रख रहा हूँ एडवांस्ड, जिन्होंने एक्यूरेसी पे काफ़ी अच्छा काम कर लिया, बहुत सारी प्रैक्टिस कर ली है, रियलिज्म पे काम कर रहे हैं, हाइपर रियलिस्टिक बना रहे हैं, तो उनके पास कौन-कौन से टूल्स होने चाहिए। अब टूल्स को भी मैं अलग-अलग पर्पस के हिसाब से अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करूँगा। सबसे पहला रहेगा कि ड्राइंग शीट आपके पास कौन से होने चाहिए, उसके बाद आउटलाइनिंग के लिए कौन सा टूल्स आपके पास होना चाहिए, शेडिंग के लिए, ब्लेंडिंग के लिए, हाईलाइट के लिए, या फिर और भी अदर पर्पस के लिए। ठीक है, तो इस तरीके से हम कैटेगराइज करेंगे और ओवरऑल मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से Drawing Tools की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो गाइस स्टार्ट करते हैं सबसे फर्स्ट कैटेगरी से, जिसमें बिगिनर्स आएंगे। तो स्टार्ट करता हूँ मैं ड्राइंग शीट से, उसके बाद धीरे-धीरे हम आगे बढ़ेंगे। तो जब मैं ड्राइंग शीट की मैं बात कर रहा हूँ और बिगिनर की मैं बात कर रहा हूँ, तो आपके लिए कार्ट्रिज शीट जो कि ईजिली अवेलेबल होता है मार्केट में, वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और सरफेस की मैं अगर बात करूँ तो रफ सरफेस, आप अगर आपकी जो ड्राइंग की स्टाइल है वो आर्टिस्टिक है, आप शेडिंग ज़्यादा करते हो, ब्लेंडिंग कम करते हो, या आप प्रैक्टिस कर रहे हो बहुत, तो उसके लिए आप रफ सरफेस यूज़ कर सकते हो। अगर आप रियलिज्म पे रियलिज्म पे काम करना चाहते हो, रियलिस्टिक ड्राइंग बनाना चाहते हो आगे जाके, तो आपके लिए मीडियम सरफेस जो है वो बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और थिकनेस की मैं बात करूँ तो 80 टू 180 GSM आपके लिए परफेक्ट रहेगा। इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। आप 200 GSM या 300 GSM तक भी यूज़ कर सकते हो, बट इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। 180 से ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप 180 में काफ़ी अच्छा ड्राइंग बना पाओगे। उसके बाद हम ड्राइंग शीट के बाद आते हैं आउटलाइंस पे, कि आउटलाइंस बनाने के लिए आपको कौन से टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे जो मार्केट में नटराज या फिर डोम्स का पेंसिल आता है, एच बी पेंसिल, जो कि लिखने के लिए, राइटिंग के लिए यूज़ करते हैं, वो आप आउटलाइनिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की आती है और उससे आप अच्छे तरीके से आउटलाइन बना पाओगे। लेकिन अगर आप वो यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आउटलाइन की भी पेंसिल है, उसका भी एच बी पेंसिल या फिर अलग से भी पेंसिल मिलती है टू एच या एच बी का, अच्छी क्वालिटी का, वो परचेस कर लो, उस, उस वो यू आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी पेंसिल्स डोम्स की हो गई, आर्ट लाइन की, या फिर आप अलग से कोई भी ब्रांड की आप देख लो कि क्वालिटी कैसी है, वो यू, आप यूज़ कर सकते हो। थर्ड आते हैं शेडिंग के लिए कि कौन से टूल्स आपको चाहिए। तो शेडिंग के लिए मेनली शेडिंग तो हम पेंसिल से ही करेंगे। तो ड्राइंग पेन पेंसिल जो है वो दो पेंसिल मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ बिगिनर के लिए। वो है आर्ट लाइन जिसमें छः सेट होते हैं अलग अलग ग्रेड्स के, और एक फैबर कैस्टल जिसमें बारह सेट या फिर छः सेट के होते हैं, बारह सेट होते हैं, वो आप परचेस कर सकते हो। ईजिली अवेलेबल है, बहुत ही सस्ता है। आर्ट लाइन आपको सत्तर रुपये में मिल जाएगा और फैबर कैस्टल फिफ्टी रुपीज़ में आ जाएगी। एक और ऑप्शन है अप्सरा, लेकिन उसकी जो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, उसके सामने अगर आप ये परचेस करोगे तो काफ़ी अच्छा डील रहेगा। तो ये दो पेंसिल आप रख सकते हो। उसके बाद आते हैं ब्लेंडिंग में। तो ब्लेंडिंग के लिए आपको ब्लेंडिंग स्टाम्प, ब्लेंडिंग के जो टूल्स हैं वो ईजिली अवेलेबल हैं, आप किसी भी कैटेगरी में जाओगे। ब्लेंडिंग स्टाम्प आप लोकल मार्केट से परचेस करना चाहते हो वहाँ से कर सकते हो, ईयरबड्स आप यूज़ कर सकते हो, कॉटन यूज़ कर सकते हो, ब्रश सॉफ्ट ब्रश यूज़ कर सकते हो, पेंट ब्रश जो आती हैं उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ब्लेंडिंग में जो टूल्स हैं वो ईजिली अवेलेबल होते हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। आपका जिसके ऊपर कमांड है, ज़रूरी नहीं है कि ब्लेंडिंग स्टाम्प ही अच्छा है या फिर ब्रश अच्छा है, आपके ऊपर है आप किस तरीके से यूज़ कर रहे हो। तो ये सारी चीज़ों में से आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आते हैं हाईलाइट में। तो हाईलाइट के लिए अगर आप बिगिनर हो तो ज़रूरत नहीं है मोनो ज़ीरो इरेजर की, आप सिंपल इरेजर जो आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हो, या फिर मार्केट में शॉप पे जाओगे तो मैकेनिकल इरेजर आती है, काफ़ी अच्छे तरीके से आप उसको यूज़ कर पाओगे हाईलाइट के लिए। वैसे अगर आप बिगिनर हो तो ज़्यादा हाईलाइट की ज़रूरत नहीं है, आपको डिटेलिंग पे फोकस नहीं करना है। अगर आप बिगिनर हो तो आपको एक्यूरेसी पे काम करना है, शेडिंग कितने तरीके के होते हैं, किस तरीके से करते हैं, वो सारी चीज़ें पे ध्यान देना है। डिटेलिंग पे ध्यान दोगे तो फिर आप फंस जाओगे, ठीक है। तो उसके हिसाब से आपको मोनो ज़ीरो इरेजर की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल इरेजर, अगर आपको कहीं हाईलाइट देना भी है तो उसको आप कटर से कट करके आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद एक्स्ट्रा चीज़, एक्स्ट्रा मटेरियल की भी अगर मैं बात करूँ तो आप कटर रख सकते हो, शार्पनर रख सकते हो, जो भी आपको ज़रूरत है। एक्स्ट्रा में जो भी आपको ज़रूरत लगे आप वो रख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें टूल्स हो गई बिगिनर के लिए। ड्राइंग शीट में मैंने आपको बताया कि कार्टर शीट, पेंसिल में अगर मैं ओवरऑल देखूँ आउटलाइन और शेडिंग को मिला के तो आप अप्सरा या फैबर कैस्टल की यूज़ कर सकते हो। ब्लेंडिंग के लिए आप ब्लेंडिंग स्टाम्प अच्छा डील रहेगा, बर्ड्स भी आप यूज़ कर लो, इजी ईजिली आप उससे ब्लेंडिंग कर पाओगे। क्लोथ भी आप यूज़ कर सकते हो, टिश्यू पेपर भी बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। हाईलाइट के लिए आप इरेजर रख लो, मैकेनिकल इरेजर, इतनी सारी चीज़ें आपको चाहिए।
तो गाइस अब आते हैं सेकंड कैटेगरी पे जो कि है इंटरमीडिएट। तो गाइस यहाँ पे जो ड्राइंग मटेरियल्स हैं उनके पर्पसेस लगभग सेम रहेंगे, बस उनको थोड़ा सा अपग्रेड करना है। जो कि हम पहले यूज़ कर रहे थे, बिगनर्स यूज़ कर रहे थे, उससे हम थोड़ा सा अपग्रेडेड मटेरियल यूज़ करेंगे। तो ड्राइंग सीट में अगर आप कार्ट्रिज भी यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छे तरीके से आप रियलिस्टिक ड्राइंग भी बना सकते हो इसमें। लेकिन आइवरी सीट आप यूज़ कर सकते हो और भी स्मूथ ड्राइंग अगर बनाना चाहते हो। लेकिन आइवरी सीट में होता क्या है कि आपको ज़्यादा स्किल की ज़रूरत होती है। अगर आपकी शेडिंग स्किल काफ़ी अच्छी है, आप स्मूथ शेडिंग कर पाते हो तो आप आइवरी में जा सकते हो, नहीं तो आप कार्ट्रिज पे भी बना सकते हो बहुत सारी ड्राइंग, बहुत रियलिस्टिक ड्राइंग भी बना सकते हो। मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ जो मैंने बनाई है। इस ड्राइंग में मैंने बिल्कुल ही बेसिक Drawing Tools यूज़ किए हैं और इसका जो ड्राइंग सीट है वो कार्ट्रिज ही है। तो आप इस तरीके के ड्राइंग भी बना सकते हो कार्ट्रिज सीट पे। अगर आप आइवरी पे शिफ्ट करना चाहते हो ये आपका चॉइस है, बस यही है कि उसमें थोड़ा सा स्किल आपको ज़्यादा लगेगा। उसके बाद आउटलाइन के लिए आप यहाँ पे आप mechanical pencil में शिफ्ट कर सकते हो। पॉइंट फाइव की एच बी या फिर टू एच की पेंसिल भी अवेलेबल होती है लीड, आप उसमें ही शिफ्ट कर सकते हो। नहीं, नहीं तो नॉर्मल जो एच बी पेंसिल या two B pen, two H pencil है वो भी काम आ जाएगा, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो आउटलाइनिंग में। अब शेडिंग के लिए आप यहाँ पे थोड़ा सा अपग्रेड कर सकते हो। आर्टलाइन वैसे काफ़ी अच्छी है, यहाँ से शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर और भी आपको ऑप्शन चाहिए तो आप ब्रुस्टो में शिफ्ट कर सकते हो, काफ़ी अच्छी पेंसिल है। आपको थ्री फिफ्टी में वो लगभग बारह सेट्स मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छा डील है, उसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। अगर आप इससे भी ज़्यादा अपग्रेड करना चाहते हो तो फैबर कैस्टल नाइन थाउजेंड भी काफ़ी अच्छी पेंसिल है। तो बहुत सारे ऑप्शन बहुत सारे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ब्रुस्टो या फिर आर्टलाइन में ही आपको रहना चाहिए। उसके बाद mechanical pencil भी आपको यहाँ इंक्लूड करना पड़ेगा, क्योंकि आप अब आप थोड़ा सा डिटेलिंग करने लग गए हो, थोड़ा सा रियलिज्म में आ चुके हो, ठीक है। तो mechanical pencil की भी रिक्वायरमेंट होगी। तो mechanical pencil में पॉइंट फाइव तक ही आप रहो, पॉइंट थ्री में जाने की ज़रूरत नहीं है। पॉइंट फाइव डायमीटर की mechanical pencil परचेस कर लो दो तीन, जिसमें एच बी, टू बी और four B, two, two H grade का भी आता है लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एच बी, टू बी और फोर बी, ये तीन ग्रेड की पेंसिल आप परचेस कर लो। लीड आपको amazon पे मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा डील है। आप फोर बी की जो ब्रांड है वो पेंटल ले लो, काफ़ी अच्छी है। मैंने बहुत टाइम से मैं यूज़ कर रहा हूँ, अराउंड सात से आठ महीने से मैं यूज़ कर रहा हूँ, या फिर उससे ज़्यादा ही हुआ होगा, और अभी तक वो चल रहा है। एक ही पैकेट मैंने मंगवाया था, एक पैक मैंने मंगवाया था, वो अभी तक चल रहा है। अराउंड वन फिफ्टी, फिफ्टी से टू हंड्रेड के बीच में होगा। तो काफ़ी अच्छा डील है, एक बार वन टाइम इन्वेस्टमेंट है ये। तो फोर बी के लिए आप पेंटल परचेस कर सकते हो, टू बी के लिए मो-, अ, मोनो ज़ीरो ब्रांड का है तो वो भी आपको, वो भी काफ़ी अच्छा है। या फिर स्टेडलर में आप शिफ्ट करना चाहते हो, थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाता है वो, बट स्टेडलर की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी मिलेगी। तो आपके ऊपर है, आप जो परचेस करना चाहते हो अपने बजट के हिसाब से देख लो। अगर, अगर आपका बजट काफ़ी अच्छा है तो आप स्टेलर यूज़ कर लो, अगर आपका बजट ठीक ठाक ही है तो आप टोम्बो में शिफ्ट कर सकते हो। उसके बाद ब्लेंडिंग में आते हैं। तो ब्लेंडिंग के लिए आपको लगभग सेम है टूल्स। ब्लेंडिंग स्टाम्प आप रख लो, यहाँ पे मेकअप ब्रश आप यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छे तरीके से आप उसको यूज़ कर पाओगे। बड्स आप यूज़ कर लो। उसके बाद कॉटन है, पीस ऑफ मतलब कपड़े का टुकड़ा छोटा सा, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। तो ब्लेंडिंग टूल में मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट सिमिलर ही है सबके सब सारे कैटेगरीज में, ठीक है। तो अब ये यूज़ कर सकते हो और सारे के सारे टूल्स जो हैं वो ईजिली अवेलेबल है मार्केट में। तो गाइस अब बात करते हैं हाईलाइट्स की। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत होगी मोनो ज़ीरो इरेजर की, क्योंकि आप यहाँ पे ब्लेंडिंग कर रहे हो, रियलिस्टिक ड्राइंग बना रहे हैं, डिटेलिंग ऐड करेंगे तो उसके लिए आपको वहाँ पे हाईलाइट ऐड करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी। मैकेनिकल इरेजर की भी ज़रूरत पड़ेगी। नीडेड इरेजर भी काफ़ी अच्छा टूल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टूल है, तो वो भी आप रख लो, वो भी आप परचेस कर सकते हो। सिंपल इरेजर रखना चाहते हो वो भी रख सकते हो। और अगला आप वाइट जेल पेन भी रख सकते हो, जहाँ पे शाइन प्रोवाइड करना है, अगर शाइनिंग देनी है तो वहाँ पे आप उसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद अदर मटेरियल की अगर मैं बात करूँ तो आप शॉर्पनर रख सकते हो, कटर रख सकते हो, और भी कुछ चीज़ें अगर आपको लगे कि इसकी ज़रूरत है आप वो भी इंक्लूड कर सकते हो अदर मटेरियल में। तो गाइस नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं जिसमें आता है एडवांस। अब यहाँ तक आते आते गाइस आपको ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज हो जाता है, लेकिन मैं आपको अपने ओपिनियन बताता हूँ कि मेरे हिसाब से कौन-कौन से drawing tools आपके पास होने चाहिए जब आप इस कैटेगरी में आते हो। तो जब मैं ड्राइंग सीट की मैं बात कर रहा हूँ तो आइवरी भी काफ़ी अच्छा, आइवरी से भी आप काफ़ी अच्छा ड्राइंग कर सकते हो, डिटेल वर्क कर सकते हो इसमें। बट ब्रुस्टो पेपर बहुत पॉपुलर है डिटेलिंग के लिए, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हो। और जो थिकनेस है वो आपको, चूँकि यहाँ पे आप डिटेल वर्क कर रहे हो तो आपको लेयर्स ज़्यादा देना पड़ेगा, ठीक है। तो ड्राइंग पे, पेज पे जो ड्राइंग सीट है उस पर स्ट्रेस ज़्यादा पड़ेगा, ठीक है। आप बहुत सारे लेयरिंग दोगे, बार बार इरेज करोगे, सेटिंग करोगे, वगैरह ऑपरेशन घुमा फिरा के जो है ऑपरेशन आप बहुत ज़्यादा करोगे, तो आपको जो ड्राइंग सीट चाहिए वो कि काफ़ी अच्छी कंप्रेस्ड एंड थिक चाहिए, ठीक है, मोटी सीट चाहिए। तो आप यहाँ पे टू हंड्रेड से थ्री फिफ्टी जी एस एम तक आप सीट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसके बीच का कोई भी आप ड्राइंग सीट यूज़ कर सकते हो। अब हम आते हैं आउटलाइनिंग में। आउटलाइनिंग के लिए यहाँ पे जब हम एडवांस की मैं बात कर रहा हूँ तो आपको यहाँ पे डिटेलिंग पे ज़्यादा फोकस रहेगा। तो डिटेल आउटलाइन बनाने के लिए आपको पॉइंट थ्री एम एम की mechanical pencil की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो आपको आउटलाइनिंग में ये भी इंक्लूड करना पड़ेगा। आप किसी भी ब्रांड का परचेस कर सकते हो। सकूरा का है मेरे पास पॉइंट थ्री एम एम का जो मैं यूज़ कर रहा हूँ। आपको जो भी प्रोडक्ट मैं आपको बता रहा हूँ, सारे प्रोडक्ट जो ऑनलाइन अवेलेबल हैं वो सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप यहाँ पे पॉइंट फाइव एम एम का mechanical pencil भी यूज़ कर सकते हो, या फिर नॉर्मल जो रेगुलर वुडन पेंसिल होती है वो भी आप यूज़ कर सकते हो, जिस आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। जहाँ पे आपको लगा कि डिटेल आउटलाइन देना है वहाँ पे आप पॉइंट थ्री यूज़ कर लो, पॉइंट फाइव भी यूज़ कर सकते हो, या फिर नॉर्मल पेंसिल भी यूज़ कर सकते हो। अब शेडिंग की मैं बात करता हूँ, जहाँ पे ड्राइंग पे पेंसिल को इंक्लूड कर रहा हूँ, तो यहाँ पे बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो कि एडवांस लेवल पे लोग यूज़ करते हैं, जो आर्टिस्ट अलग अलग आर्टिस्ट हैं, जिसमें सबसे पहले नंबर पे मैं रख रहा हूँ आर्ट लाइन को, क्योंकि ये पेंसिल जो है काफ़ी अच्छी है। सेवेंटी रुपीज़ में आती है, लेकिन इसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, तो आप इसको डिटेल वर्क के लिए भी यूज़ कर सकते हो। सेकंड नंबर पे आती है फेबर कैसल, फेबर कैस्टल की नाइन थाउजेंड सीरीज़ की पेंसिल, जो कि अराउंड सेवन हंड्रेड में आपको मिल जाएगा। इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, डार्कनेस भी काफ़ी अच्छी है। उसके बाद आप स्टेडलर भी यूज़ कर सकते हो, बहुत सारे आर्टिस्ट का फेवरेट होता है, उनका फर्स्ट चॉइस होता है जो एडवांस लेवल पर ड्राइंग करते हैं। स्टेडलर भी आप यूज़ कर सकते हो, ये आपको अराउंड वन थाउजेंड में मिलेगा। आप टोम्बो, आप आगे Tombow का भी यूज़ करते हो। बहुत सारे ब्रांड्स हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिखना कि कौन-कौन से और ब्रांड्स आपको लगता है कि ड्राइंग पेंसिल एडवांस लेवल पे यूज़ किया जा सकता है। तो गाइस आगे मैं बात करता हूँ ब्लेंडिंग टूल्स की, तो यहाँ पे भी सिमिलर टूल्स हैं, बस थोड़े से अच्छी क्वालिटी के आप रख लो। जहाँ पे अच्छी क्वालिटी की ज़रूरत है आप वहाँ पे कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते जब आप इस लेवल पे आ चुके हो। तो यहाँ पे भी सेम टूल की ये ज़रूरत पड़ेगी आपको, ब्लेंडिंग स्टाम्प, ईयरबड्स आप ये भी यूज़ कर सकते हो। कॉटन, आप बड़े एरिया को कवर कर रहे हो तो कॉटन की भी ज़रूरत पड़ेगी। मेकअप ब्रश अच्छी क्वालिटी की आप परचेस कर सकते हो, वो उस, उसको आप यूज़ कर सकते हो ब्लेंडिंग टूल्स के लिए। उसके बाद मैं आगे बात करता हूँ हाईलाइट्स के लिए कौन से टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आप मोनो ज़ीरो इरेजर तो चाहिए ही चाहिए, नीडेड इरेजर आपको, आपको चाहिए रहेगा। उसके बाद आपको वाइट जेल पेन हाईलाइट के लिए, क्योंकि आप यहाँ पे डिटेल वर्क कर रहे हो, शाइनिंग जहाँ देना वहाँ पे भी आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, तो वाइट जेल पेन की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो फिर आगे मैं बात करता हूँ एक्स्ट्रा टूल्स की। तो एक्स्ट्रा टूल्स में आप बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड कर सकते हो। आप कटर यूज़ कर सकते हो, शार्पनर यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल इरेजर यूज़ कर सकते हो, स्केल की ज़रूरत पड़ेगी आप वो भी रख लो। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि एक्स्ट्रा चीज़ें में, एक्स्ट्रा जो टूल्स हैं उसमें आप कौन सा टूल ऐसा यूज़ करते हो जो आपको लगता है कि कंपलसरी है और मैंने उनको आ, उसमें कंपलसरी में नहीं रखा, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और भी बहुत सारे टूल्स जो मुझसे छूट गया हो, चाहे वो ड्राइंग शीट से हो, आउटलाइनिंग में हो, शेडिंग में हो, ब्लेंडिंग में, कोई सा भी टूल जो मुझसे रह गया हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना जिसको मुझे इंक्लूड करना चाहिए था। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही, और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और इसी तरीके से मैं कंटेंट आपके लिए लाता रहूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।